अब फटाफट नजर डालते हैं कुछ और बड़ी खबरों पर। भारत सरकार ने पाकिस्तान के एक अखबार में आज प्रकाशित उस रिपोर्ट का खंडन किया है, जिसमें विदेश सचिव एस जयशंकर द्वारा जर्मनी के राजदूत मार्टिन नए के साथ बातचीत में सेना के पीओके में आतंकवादी अड्डों पर सर्जिकल स्ट्राइक को मिथ्या दुष्प्रचार स्वीकार करने का दावा किया गया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने आज यहां कहा कि पाकिस्तानी अखबार द न्यूज इंटरनेशनल में प्रकाशित समाचार पूरी तरह से मनगढ़ंत और निराधार है। उन्होंने कहा कि उनतीस सितंबर को विदेश सचिव ने 25 विदेशी राजदूतों को सर्जिकल स्ट्राइक की जानकारी दी थी, जिसमें जर्मन राजदूत भी शामिल थे। उनके साथ विदेश सचिव की इस बारे में आगे कभी कोई बात नहीं हुई। पाकिस्तानी अखबार में प्रकाशित रिपोर्ट में कहा गया है कि विदेश सचिव डॉक्टर जयशंकर ने नए के साथ हाल ही में हुई मुलाकात में स्वीकार किया है कि पीओके में भारतीय सेना ने कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं की है। पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए भारत अफगानिस्तान की काबुल नदी पर बांध बनाने के विकल्प पर विचार कर रहा है। इससे काबुल नदी के पानी का इस्तेमाल स्थानीय सिंचाई और बिजली पैदा करने के लिए किया जा सकेगा। इन प्रोजेक्ट्स के कारण काबुल का पानी अब सीधे पाकिस्तान नहीं जा पाएगा। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि दोनों देश पूर्वी अफगानिस्तान की नदियों पर चेनाब नदी जैसे प्रोजेक्ट्स के जरिए इसे मुमकिन बनाने का विकल्प तलाश कर रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश के पेमा खांडू सरकार में जल्द ही बीजेपी का भी एक मंत्री शामिल होगा। सूत्रों के मुताबिक विधानसभा में विपक्ष नेता तामियो तागा जल्द ही खांडू कैबिनेट में शामिल किए जा सकते हैं। इसके बाद अरुणाचल प्रदेश देश का चौदहवां राज्य हो जाएगा। जहां बीजेपी सरकार में है, वही क्षेत्रीय पार्टियों के साथ सरकार साझा करने वाला ये छठवां राज्य है। पिछले साल खांडू और उनके मंत्री कांग्रेस का हाथ छोड़कर अरुणाचल पीपल्स पार्टी में शामिल हुए थे। परिवार में चल रही तनातनी के बीच मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने बगावती तेवर दिखा दिए हैं। उन्होंने कहा है कि बिना किसी का इंतजार किए चुनाव अभियान की शुरुआत करेंगे। अखिलेश ने कहा है कि बचपन में मेरा नाम मुझे खुद रखना पड़ा, ठीक वैसे ही मैं अपने चुनाव प्रचार की शुरुआत बिना किसी का इंतजार किए करूंगा। परिवार के विवाद पर अखिलेश ने कहा कि शिवपाल मेरे चाचा है और मुलायम पिता इसे बदला नहीं जा सकता। हालांकि उन्होंने परिवार में विवाद की बात से इनकार किया है। गुजरात में सभा से पहले केजरीवाल के पोस्टर लगाए गए हैं। इसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री को ओसामा और हाफिज सईद के साथ पाकिस्तान का हीरो बताया गया है। 16 अक्टूबर को सूरत में होने वाली दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की जनसभा से पहले केजरीवाल का जमकर विरोध शुरू हो गया है। जनसभा को लेकर लगाए गए पोस्टर न सिर्फ फाड़े गए बल्कि कालिख भी पोती गई है। इतना ही नहीं, केजरीवाल को आतंकियों के साथ दर्शाते हुए उन्हें पाकिस्तान का हीरो बताने वाला पोस्टर भी लगाया गया है। हालांकि आप नेता इसके पीछे बीजेपी का हाथ बता रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी BRICS शिखर सम्मेलन से एक दिन पहले आज गोवा पहुँच रहे हैं। ये शिखर सम्मेलन कल यानी 15 अक्टूबर को शुरू होगा। गोवा के मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पारसेकर ने बताया, सभी तैयारियाँ पूरी हो चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यहाँ आ रहे हैं। पारसेकर ने आज अपनी आधिकारिक कार और सुरक्षा छोड़ दी और मीडिया कर्मियों के साथ बस में कार्यक्रम स्थल तक यात्रा की। BRICS शिखर सम्मेलन दक्षिण गोवा में होगा। कुल 11 देशों के राष्ट्राध्यक्ष इस सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। National security adviser Ajit Doval ने BRICS देशों के अपने समकक्षों से आतंकवाद विरोधी सहयोग के लिए साथ आने को कहा है। ये भी कहा गया है कि BRICS के सभी देशों को आतंकवाद की परिभाषा तय करने के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। सूत्रों के मुताबिक गोवा में होने वाली BRICS देशों की मीटिंग में भी इस बात को उठाया जाएगा। साथ ही रविवार को यानी बैठक के आखिरी दिन इससे जुड़ी कोई जरूरी घोषणा भी की जाएगी। आजादी के बाद शहीद हुए सैनिकों के सम्मान में बने शौर्य स्मारक का आज पीएम मोदी उद्घाटन करेंगे। भोपाल में उद्घाटन कार्यक्रम के बाद पीएम की सभा भी होगी। पीएम के दौरे को देखते हुए तीन बजे के बाद सभी सरकारी दफ्तरों में छुट्टियाँ कर दी गई हैं। भोपाल में 12 एकड़ जमीन पर बना ये शौर्य स्मारक सेना के बाकी स्मारकों से बिल्कुल अलग है। पाकिस्तान बंटवारे से लेकर चीन, बांग्लादेश की लड़ाई और करगिल के यादों को इस शौर्य स्मारक में समेटा गया है। पाकिस्तान ने ये मान लिया है कि भारतीय जवान चंदू बाबूलाल चौहान उसकी हिरासत में है। चंदू सर्जिकल स्ट्राइक के अगले दिन उरी सेक्टर में गलती से नियंत्रण रेखा पार कर पाक सीमा में पहुँच गए थे। वो एलओसी पर तैनात राष्ट्रीय राइफल्स के जवान हैं। भारत के डीजीएमओ ने कल पाकिस्तान से चंदू बाबूलाल चौहान को लेकर बात की। इस बातचीत में पाकिस्तान ने माना कि चंदू लाल उनकी हिरासत में है। अब भारत सरकार आधिकारिक तौर पर चंदू की वापसी की मांग करेगा। अगले सप्ताह लाहौर में होने वाले सैन्य अभ्यास में 16 देश भाग लेंगे। इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशंस के हवाले से द न्यूज इंटरनेशनल ने खबर दी है कि छह दिन तक चलने वाले physical agility and combat efficiency system सैन्य अभ्यास के लिए 25 सदस्यीय श्रीलंकाई सेना का दल कल यहां पहुँचा। खबर के अनुसार सैनिकों की शारीरिक और सैन्य क्षमता को बढ़ाने के लक्ष्य से हो रहे इस अभ्यास में 16 देश भाग लेंगे। हालाँकि रिपोर्ट में भागीदार देशों के नाम नहीं दिए गए हैं। रूस और भारत कल एस फोर हंड्रेड ट्रम्फ लंबी दूरी की क्षमता वाली वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली सहित कई रक्षा करार करेंगे। रूस की सरकारी मीडिया की ओर से प्रकाशित रिपोर्ट के मुताबिक रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ होने वाली वार्षिक शिखर वार्ता के बाद कई अहम रक्षा समझौतों पर हस्ताक्षर होंगे। रूस के राष्ट्रपति के सहयोगी के हवाले से तास समाचार एजेंसी ने कहा कि BRICS सम्मेलन से इतर दोनों नेताओं के बातचीत के बाद भारत को एस फोर हंड्रेड ट्रम्प विमान रोधी मिसाइल प्रणाली की आपूर्ति पर एक समझौता किया जाएगा। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरों के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी के साथ। नमस्कार।